हे व्हाट्सअप गाइज, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं SHAMSHER ALI और आप मुझे देख रहे हैं Vivo Chemistry चैनल पे। तो आज की इस video में मैं बात करने वाला हूं कि 2020-21 के एग्जाम के लिए Ncert के द्वारा ट्वेल्थ क्लास के लिए कितने परसेंट Syllabus को रिड्यूस किया गया है। तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि Ncert के द्वारा और Cbse के द्वारा लगभग 30% Syllabus को रिड्यूस किया गया है। और इसमें हम बात करेंगे Physics, Chemistry और Biology की। अगर आप मैथमेटिक्स की बिल्कुल अलग से video देखना चाहते हैं तो आई बटन पे यहां क्लिक करके उसको देख सकते हैं। और इस video में Physics, Chemistry और Biology की बात होगी। तो सबसे पहले हम Physics के Syllabus की बात करते हैं। तो Physics में जितने चैप्टर आपको इंटायर पढ़ने हैं वो सब के सब जितने चैप्टर हैं उनसे Syllabus को रिड्यूस किया गया है टॉपिक वाइज। तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि कौन-कौन से ऐसे चैप्टर हैं और कौन-कौन से ऐसे टॉपिक हैं जिनसे एग्जाम पैटर्न में क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे, यानी एग्जाम में आपसे क्वेश्चन उस टॉपिक से नहीं पूछे जाएंगे जो यहां स्क्रीन पर आपको दिख रहा है। दूसरी बात करते हैं Chemistry की। तो Chemistry में भी 30% Syllabus को रिड्यूस किया गया है। इसमें आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि लगभग हर चैप्टर से टॉपिक वाइज Syllabus को रिड्यूस किया गया है। General principle and isolation of element, जिसको हम लोग मेटलर्जी वाला चैप्टर बोलते हैं, वो पूरा रिड्यूस किया गया है। उसके बाद D block element, F block element, फिर coordination compound, haloalkane, haloarene, alcohol, phenol, ether, फिर उसके बाद अल्डिहाइड, कीटोन, कार्बोक्सिलिक एसिड पूरा रिड्यूस किया गया है। एमीन आपको पढ़ना है, बायोमोलिक्यूल आपको पढ़ना है और उससे भी कुछ टॉपिक रिड्यूस किए गए हैं। और उसके बाद Chemistry इन एवरीडे लाइफ पूरा नहीं पढ़ना है, पॉलीमर भी पूरा नहीं पढ़ना है, यानी इसको एंटायर खत्म कर दिया गया है। तो इतने जितने चैप्टर हैं ये सब के सब रिड्यूस किए गए हैं और आप इसको स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब बात करते हैं Biology की। तो नेक्स्ट है हमारा Biology, और इसमें आप जितने चैप्टर Ncert के पढ़ते हैं उन हर एक चैप्टर से टॉपिक वाइज Syllabus को रिड्यूस किया गया है। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं यहां कि कौन-कौन से ऐसे चैप्टर हैं और कौन-कौन से ऐसे टॉपिक हैं जिनसे क्वेश्चन आपके एग्जाम पैटर्न या क्वेश्चन पेपर में आपसे क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे। तो ये रहा पूरा फुल डिटेल Syllabus रिड्यूस जितने किए गए हैं उनका एक्सप्लेनेशन। तो वीडियो अगर आपके काम के लायक है तो वीडियो को लाइक करिए, और अगर आपके दोस्तों के लायक है तो अपने दोस्तों को भी शेयर करिए ताकि उनको भी पता चल सके कि कितना परसेंट Syllabus को रिड्यूस किया गया है, क्योंकि सबके मन में ये कंफ्यूजन है कि आखिर कितना परसेंट Syllabus को रिड्यूस किया गया है बिहार बोर्ड के द्वारा, यूपी बोर्ड के द्वारा, झारखंड बोर्ड के द्वारा और जितने स्टेट बोर्ड हैं उन सबके द्वारा जहां Ncert लागू है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऐसे ही अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट करिए। हाँ, एक और बात, इस चैनल पे अभी नेम रिएक्शन Chemistry में नेम रिएक्शन सीरीज चल रहा है जिसमें लगभग 15 वीडियो हमने अपलोड कर दिया है, और अगर आप उसको देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा। SOLID STATE पूरा चैप्टर खत्म कर चुका है, आ, खत्म कर चुके हैं, और वहां डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे आपको वहां उसका लिंक मिल जाएगा, उसको भी आप चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.